Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board के fully organized courses with daily practice paper. और हमारे पास e-books and e-notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम India size and location chapter जो कि ज्योग्राफी का है, उसका India and the world वाला टॉपिक कवर करेंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं India एंड the world वाला टॉपिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले India and the world, the Indian landmass, जो India का जो लैंडमास है, has a central location between the East and the West Asia. Between the East and the West Asia, जो इंडियन लैंडमास है, देखिए हम एशिया कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, लेकिन ईस्ट एशिया और वेस्ट एशिया के बिल्कुल बीच में है। किस तरीके से अगर हम लोग देखें, यह ये है पूरा एशिया कॉन्टिनेंट, India भी इसका पार्ट है, राइट। ये है हमारा वेस्ट एशिया, यहाँ पर है हमारा वेस्ट एशिया, और ये है हमारा ईस्ट एशिया, और हम हैं इसके बीचों बीच, हम हैं बिल्कुल सेंटर में। तो हम वेस्ट एशिया और ईस्ट एशिया के बीच में हैं, राइट। अगर हम लोग बात करें, India is the southward extension of the Asian continent. India जो है वो एशियन कॉन्टिनेंट का साउथवर्ड एक्सटेंशन है। किसका? एशिया कॉन्टिनेंट का। मैंने अभी बताया कि India किसका पार्ट है, एशिया कॉन्टिनेंट का, और India जो है वो साउथवर्ड, साउथ की साइड एक्सटेंशन है। अगर हम देखें, ये नॉर्थ वाला पार्ट है एशिया कॉन्टिनेंट का और ये साउथ वाला पार्ट है, साउथ की साइड में। तो साउथवर्ड एक्सटेंशन है किसका? एशिया कॉन्टिनेंट का। साउथवर्ड एक्सटेंशन, हम साउथ की साइड आगे बढ़ते हुए हैं, एशिया का पार्ट, तो साउथवर्ड एक्सटेंशन है एशिया कॉन्टिनेंट का। अगर हम आगे देखें, strategic central location of India, हम बिल्कुल सेंटर में, इसका क्या फायदा है? बहुत सारे एडवांटेजेस हैं India को। The trans Indian Ocean routes which connect the countries of Europe in the west and the countries of East Asia. तो देखिए अगर हम लोग देखें, ये है हमारा इंडियन ओशियन, राइट। ये यूरोप की कंट्रीज को कनेक्ट कर रहा है कहाँ से? ईस्ट एशिया से। कहाँ से? ईस्ट एशिया से।
स्ट्रैटेजिक पोजीशन इतनी इम्पॉर्टेंट है कि ये यूरोप जो है उन कंट्रीज़ को कनेक्ट कर रहा है किससे? ईस्ट एशिया से, सी रूट के थ्रू। देखिए सबसे पहले जब ब्रिटिशर India आते थे तो देखिए यूरोप से वो पहले आते थे अफ्रीका, ठीक है, यहाँ पे थी Cape of Good Hope, Cape of Good Hope, यहाँ पे ये लोग रुकते थे और उसके बाद फिर दोबारा से शुरू होते थे और फिर आते थे आपके India में। लेकिन बाद में क्या हुआ कि हमारी एक कैनाल है जिसको बोलते हैं स्वेज कैनाल। स्वेज कैनाल बनने के बाद जो है India और यूरोप के बीच में 7000 किलोमीटर का डिस्टेंस कम हो गया। 7000 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो स्वेज कैनाल ने कम कर दिया, जो कब फॉर्म हुई थी? 1869 में, राइट। चलिए उसको भी पढ़ेंगे, पर आगे देखते हैं। तो the Deccan peninsula जो है India का, ठीक है, into the Indian Ocean, thus helping India, India को हेल्प करता है एस्टैब्लिश करने में क्लोज कॉन्टेक्ट किस किस से? वेस्ट एशिया से, अफ्रीका से एंड यूरोप से, फ्रॉम the western coast. जो हमारा वेस्टर्न कोस्ट है, जो हमारा पेनिनसुला India है, वो हमें जो वेस्ट कोस्ट वाला पार्ट है वो हमें हेल्प करता है क्लोज रिलेशन बनाने में। कौन कौन सी कंट्रीज? वेस्ट एशिया से, अफ्रीका से एंड यूरोप से। With the south east and East Asia से ईस्टर्न कोस्ट जो है हमें हेल्प करता है कॉन्टेक्ट बनाने में, राइट, क्लोज कॉन्टेक्ट बनाने में। किस तरीके से? देखिए ये है हमारा इंडियन पेनिनसुला, राइट, ये है हमारा वेस्ट कोस्ट, ये मान लीजिए ये आपका वेस्ट कोस्ट है, ये हमारा ईस्ट कोस्ट है। तो वेस्ट कोस्ट से हम कहाँ पे, एक तो ये हमारा एशिया वाला पार्ट वेस्ट एशिया, साथ में अफ्रीका और यूरोप, ठीक है, यूरोप, इन एरियाज में क्लोज लिंक बनाने में ये वाला कोस्ट हमें हेल्प करता है। ईस्ट कोस्ट से हम कहाँ जा सकते हैं? साउथ ईस्ट एशिया, एशिया और ईस्ट एशिया, ईस्ट एशिया, इनके साथ जो है हम क्लोज लिंक बना सकते हैं, ठीक है। तो वेस्ट कोस्ट से हम कहाँ कहाँ लिंक बना रहे हैं? ईस्ट एशिया में, अफ्रीका में और यूरोप में। अगर हम ईस्ट एशिया की बात करें तो ईस्ट एशिया जो सॉरी ईस्ट कोस्ट की बात करें तो ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया से जो है हमें रिलेशनशिप बनाने में हेल्प करता है ये हमारा कोस्ट, दोनों कोस्ट, राइट।
अगर हम लोग बात करें नो अदर कंट्री, कोई भी ऐसी कंट्री नहीं है has a long coast line on the Indian Ocean. Indian Ocean में सबसे लंबी जो कोस्ट लाइन है वो सिर्फ और सिर्फ India के। इसी वजह से जो इंडियन ओशन है उसका नाम India पे रखा गया है। एक ओनली ओशन है वर्ल्ड में जिसका नाम किसी कंट्री पे रखा गया है, वो है हमारा Indian Ocean, right. It is India's eminent position, ये India की ये एमिनेंट पोजीशन ही है जिसकी वजह से इंडियन ओशन जो है उसका नाम India के नाम पर रखा गया है। इतनी लंबी जो कोस्ट लाइन है इसी वजह से, राइट। अगर हम आगे देखते हैं, since the opening of the Suez Canal in 1869, India's distance from Europe has been reduced by 7000 kilometer. ये जो हमारी स्वेज कैनाल है 1869 में ये ओपन हुई थी, जिसकी वजह से यूरोप और India के बीच में 7000 किलोमीटर का जो है डिस्टेंस वो कम हो गया था। किसके ओपन होने से? स्वेज कैनाल के ओपन होने से। ओके, तो अगर आगे हम देखते हैं India contacts with the world, अगर हम देखें India की जो रिलेशनशिप है वर्ल्ड के साथ बहुत ज़्यादा पुराने हैं। और हम पहले ओशियन रूट्स तो बाद में आए, पहले जो है लैंड रूट्स के थ्रू जो है एक दूसरे के साथ जो है आइडिया एंड कमोडिटीज़ एक्सचेंज की जाती थी। ट्रैवलर्स पहले भी एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, लेकिन कौन से रूट के थ्रू? लैंड रूट के थ्रू। और एक बहुत फेमस हमारा ओल्ड रूट है जिसे हम बोलते हैं सिल्क रूट। क्या बोला जाता है? सिल्क रूट। बड़ा ही फेमस रूट है पुराना। तो लैंड रूट के थ्रू जो है पहले जो है ट्रैवलर्स जाते थे, आइडियाज़ भी एक्सचेंज होते थे, कमोडिटीज़ भी चेंज होती थी, ट्रेड होता था, सब कुछ होता था, लेकिन किसके थ्रू? लैंड रूट के थ्रू। पहले जो है ट्रैवलर्स बहुत दूर तक माउंटेन के बीचों बीच जो पासेज होते थे उनको क्रॉस करके एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रैवल करते थे, राइट। तो अगर हम देखें India's relationship with the world through the land routes are much older. तो हमारे जो रिलेशनशिप है वर्ल्ड के साथ वो लैंड रूट के थ्रू जो है वो ज़्यादा ओल्डर है, ठीक है। The various passes across the mountains in the north, north में जो है हमारे माउंटेन है, माउंटेन के बीच से जो पासेस है वहीं से जो है एक कंट्री से दूसरी कंट्री में लोग लैंड रूट्स के थ्रू जाते थे। अगर हम बात करें these routes have contributed in the exchange of, क्या क्या एक्सचेंज होता था? आइडियाज़ भी एक्सचेंज होते थे एंड कमोडिटीज़ भी एक्सचेंज होती थी इन एंशिएंट रूट्स के थ्रू। जो आइडिया ऑफ, अब India से कोई क्या लेके जाएगा, जो हमारे उपनिषद के आइडिया थे, अगर कोई ट्रैवलर हमारे India में आए या हम वहाँ जाते तो क्या कौन से आइडियाज़ को एक्सचेंज करते हैं? India किसके लिए जाना जाता है? Upanishads, right, and the Ramayana, story of Panchatantra. हमने ही दुनिया को डेसिमल सिस्टम दिया, वो numeral system of India, decimal system बाकी पार्ट ऑफ the world तक पहुंचा इन्हीं रूट्स के थ्रू।
राइट। अगर हम बात करें स्पाइसेस, मुस्लिम एंड मर्चेंडाइज, जो अदर क्लोथ्स वगैरह थे वो भी India से डिफरेंट कंट्रीज़ में गए। और हमसे तो वो ये चीज़ें गई, तो वहाँ से भी तो किसी चीज़ का इन्फ्लुएंस हम पे पड़ा होगा। तो हमारे जितने भी मीनार हैं, राइट, हमारे जो कल्चरल उनका इन्फ्लुएंस है वो हम लोगों में भी देखने को मिलता है। On the other hand the influence of Greek sculptures, right, and the architectural styles जो थे, जो मीनारेट्स थे, जो बाकी लोग आए, आप देखेंगे हमारा जो कुतुब मीनार हो गया या हमारा ताजमहल हो गया, ये जितने भी हमारे प्लेसेस हैं उनमें जो है ये ग्रीक स्टाइल हो गया, राइट, बाकी अदर कंट्रीज़ के भी स्टाइल जो है वो India में देखने को मिले, उनका जो इन्फ्लुएंस है हम लोगों पर प्रभाव उन चीज़ों का पड़ा ही पड़ा है। तो इस तरीके से क्या होता है, लैंड रूट्स के थ्रू कल्चरल आइडियाज़, ट्रेड, हर चीज़ जो है पुराने टाइम में होती थी। हम अपने आइडियाज़ और कमोडिटीज़ को आपस में एक्सचेंज करते थे। मतलब पहले भी ट्रेड होता था, लेकिन किस रूट से ज़्यादा होता था, लैंड रूट से होता था। उनके आइडियाज़ को हम ऑप्ट करते थे, हमारे आइडियाज़ का इन्फ्लुएंस उन पे देखने को मिलता था, right. With this end of today's session, आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं, कहाँ कहाँ पर देख सकते हैं, YouTube पर देख सकते हैं एंड हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर देख सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं कहाँ पर, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे पास e books and e notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टॉप कोर्सेज अगर हम बात करें तो हम इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम दोनों के साथ डील करते हैं। हमारे टॉप कोर्सेज हैं CBSE board, Delhi, Bihar, UP, MP and Rajasthan board, right. Vedic maths की क्लासेस भी हमारे यहाँ पर अवेलेबल है, crash course and spoken English. With this end of today's session, I hope you like today's video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.